राजनीति में चलते हुए लोगों को बड़े नेता अक्सर पैदल कर देते हैं। इसकी बानगी मंगल के दिन यूपी के पूर्वांचल एक्सप्रेस-वे के उद्घाटन कार्यक्रम में देखने को मिली। सूबे के मुखिया योगी आदित्यनाथ प्रधानमंत्री मोदी की गाड़ी के पीछे पैदल भागते नजर आए, वो भी अकेले। सोचिए, जिस योगी की यूपी में तूती बोलती है, उस सीएम योगी को मोदी साहब ने पैदल रपटा दिया। इस वाकये का वीडियो जब सामने आया तो योगी को नापसंद करने वालों की मौज आ गई। वो बार बार चिल्लाने लगे, बेटे मौज कर दी, बड़े हैवी ड्राइवर निकले तुम तो। खैर, ऐसे मौज लेने वालों की हम रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के स्टाइल में निंदा करते हैं, कड़ी निंदा करते हैं। हाँ, याद आया, इस कार्यक्रम में तो राजनाथ सिंह साहब को भी बुलाया नहीं गया था, जबकि उनके मंत्रालय के मातहत आने वाली एयरफोर्स के विमान पूर्वांचल हाईवे पर करतब कर रहे थे। पीएम मोदी के अलावा इस कार्यक्रम में कोई दूसरी शख्सियत थी तो वो थे योगी आदित्यनाथ, और उन्हें भी पैदल कर दिया गया। ये नहीं होना चाहिए था। याद कीजिए तो एक दिन पहले ही पीएम मोदी के सुरक्षा कर्मियों ने मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह को भी मोदी जी और उनके कैमरे के बीच में आने पर साइड लगा दिया था।
कितना तेज और वो ओरा जो आसानी से किसी और व्यक्ति को देखने को नहीं मिला करता।
उस वीडियो के सामने आने पर भी कांग्रेस वाले शिवराज सिंह से मजे ले रहे थे और आज कट्टर हिंदुत्ववादी योगी जी को सड़क पर दौड़ाए जाने को लेकर सपा के मुखिया अखिलेश यादव उचिया उचिया कर चुटकियां लेने से नहीं चूके।
आप कितना तेज और वो ओरा जो आसानी से किसी और व्यक्ति।
सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने उद्घाटन का एक वीडियो ट्वीट कर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पर तंज कसा। छह सेकंड के वीडियो को ट्वीट करते हुए अखिलेश ने लिखा, तुमने हमारी आओ भगत का अच्छा सिला दिया, जनता से पहले तुमने ही हमें पैदल कर दिया। बड़े बेआबरू होकर इन सड़कों से हम गुजरे। मतलब कि अखिलेश यादव कहना चाह रहे हैं कि मोदी जी ने योगी जी को भरे हाईवे पर बेआबरू कर दिया। अब कर दिया तो कर दिया, वो उनके घर की बात है, आप काहे मजा ले रहे हैं, हैं? अखिलेश ने जो वीडियो शेयर किया है वो सिर्फ छह सेकंड का है। अखिलेश ने पीएम मोदी के कार में बैठकर जाने और सीएम योगी के पैदल चलने को लेकर तंज कसा है। आप वीडियो में देख सकते हैं कि पूर्वांचल एक्सप्रेस-वे पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी गाड़ी में बैठे हुए हैं और उनके आसपास सुरक्षा गार्डों का घेरा है। वहीं उनके ठीक पीछे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ कार की तरफ पैदल ही बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। पूर्वांचल एक्सप्रेस-वे को लेकर कई दिनों से सपा और भाजपा में तनातनी चल रही थी। उद्घाटन के दिन ही अखिलेश यादव ने भी एक्सप्रेस-वे पर अपनी रथ यात्रा की तैयारी कर ली थी, लेकिन प्रशासन ने उन्हें इजाजत नहीं दी। इसके बाद अखिलेश यादव ने एक दिन के लिए रथ यात्रा टाल दी और सीएम योगी पर जमकर हमला किया। मंगलवार को पूर्वांचल एक्सप्रेस-वे के उद्घाटन से पहले भी अखिलेश यादव ने ट्वीट कर तंज कसा था। अखिलेश ने लिखा, फीता आया लखनऊ से और नई दिल्ली से कैंची आई। खैर दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हम बेबाक और बेलाग तरीके से आपको सच्ची खबरें दिखाते रहें, आप तक पहुंचाते रहें। जय हिंद, शुक्रिया।